नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। मार्केट का विश्लेषण करेंगे, एनालिसिस करेंगे दोस्तों कल के लिए। ठीक है, कल डेट होने वाली है आपकी 14 ऑफ अगस्त और दिन रहेगा कल बुधवार का। कल भी एक्सपायरी होती है, किस चीज़ की होती है कल? हाँ, कल होती है BankNifty की एक्सपायरी, है ना। चलिए आइए चार्ट को देखते हैं। चार्ट पे देख हमारे सामने क्या प्रिंट हो चुका है और आगे आने वाले आ, मतलब कल में परसों में आ, दिनों में आ, हमें और क्या देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, जल्दी जल्दी शुरू करते हैं। उससे पहले एक बार देख लेते हैं दोस्तों Disclaimer को, इसको जरूर देखिए दोस्तों, ये जरूर पढ़िए, सेबी की गाइडलाइंस है भाई। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ लर्निंग और एजुकेशनल के पर्पस से है, मैं सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं हूँ। जो बोल रहा हूँ ये मेरी मेरा पर्सनल मत है, मेरा पर्सनल व्यू है मार्केट को लेके, किसी को कोई बाई सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। ठीक है, अब आज के दिन पर्टिकुलरली कैंडल की बात करें, ठीक है, एक नेगेटिव कैंडल हमें देखने को मिली है जिसमें सेलिंग हमें अच्छी खासी देखने को मिली है। और अगर आप मुझे पिछले मतलब काफ़ी दिनों से देख रहे हैं और पिछले खास तौर पे जो पिछले चार पाँच दिन में देख रहा है, उससे मैंने एक ही चीज़ शेयर करी है, ये जो कंसोलिडेशन है, है ना, जो अपवर्ड राइजिंग चैनल के अंदर हो रहा है, ये बड़ा ही नेगेटिव टाइप का कंसोलिडेशन है। ये इसमें हर दिन मार्केट जो है ओपनिंग के बाद नीचे की तरफ क्लोज करता हुआ हमें दिखता है। यार ये तो गिरावट पहले दिन वाली है जब सब कुछ ठोका हुआ, येन कैरी ट्रेड, ये सब ट्रेड, ठीक है। अगले दिन फिर ठोका मार्केट, यहाँ पे स्टेबल रहा, ये इकलौती ग्रीन कैंडल है दो तीन पॉइंट की। देन मार्केट गैप अप खुलता है डाउ जोन्स वगैरह, वहाँ फिर सेलिंग चालू हो जाती है। देन मार्केट फिर गैप अप खुलता है, उस दिन इसको रोक लिया जाता है। कल एक तेजी देखने को मिली पर बंद होते होते सेलिंग हो गई। और आज तो जहां खुला, ठीक है, और आज देखने वाली क्या चीज़ थी, बिल्कुल जो मार्केट का प्राइस एक्शन और वो, वो था कि भैया फाइट, लड़ाई बियर बुल की, वो आज की स्क्रीन बिल्कुल वो दिखा रही थी। कितनी मतलब आ, मेहनत करनी पड़ी चौबीस तीन सौ पर, बहुत मेहनत हुई चौबीस तीन सौ पर, बुल की और बियर की भी, ठीक है। फिर ऐसी ही मेहनत आपको चौबीस, चलिए हम छोटा को जो है छोटे टाइम फ्रेम पे कर लेते हैं, वहाँ पे देखते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये लेवल है आपका चौबीस तीन सौ का, ये बहुत बहुत संभला, ठीक है। बारह बजे ये टूटता है, ये दिखेगा आपको यहाँ पे, बारह बजे टूटता है और हम दर्शन करने जाते हैं चौबीस दो सौ के आसपास, ये रहा ट्वेंटी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड, ठीक है। यहाँ से एक राइज आता है, फिर ये नीचे की तरफ आता है। तो ये दोनों जो लेवल टूटे हैं twenty four thousand three hundred and twenty four thousand two hundred on screen selling पे टूटे हैं।
ऑन स्क्रीन। हालांकि है ये अभी भी इस रेंज के अंदर ही, रेंज जो है टूटी नहीं है। तो अगर मैं डेली चार्ट पे आपको लेके चलूँ, ये देखिए है अभी कंसोलिडेशन के अंदर, पर ये जो पूरा पैटर्न है ये ऑलरेडी एक बहुत ही वीक पैटर्न है, ठीक है, है ना। सेम जो मैं आपके साथ पिछले पाँच छः दिन में शेयर कर रहा हूँ उसी प्रकार से ये पैटर्न है और ये एटलीस्ट तेईस हज़ार आठ सौ नौ सौ तक हमको दिखना चाहिए। सेम आप ये ड्राइंग मेरी डेली देख रहे होंगे पिछले पाँच छः दिन में कि इस प्रकार से हमें कुछ मूव जो है मिलना चाहिए, ठीक है। अब है तो अभी भी ये टूटा तो नहीं है, ठीक है। तो कल मुझे ऐसा लगता है एक हमें गैप डाउन ओपनिंग शायद देखने को मिले, है ना, एक गैप डाउन ओपनिंग शायद देखने को मिले। और भाई देखिए, अब मुझे नहीं पता कि येन कैरी ट्रेड से गिरेगा कि डाउ जोन्स में वहाँ यूएस में रिसेशन से गिरेगा कि ईरान इजराइल के उससे गिरेगा या यही अपना हिंडनबर्ग का जो है इससे कि अरे ये मुझे इसमें से कोई भी अक्कड़ बम्बे बो कर लूँगा मैं कि अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो अस्सी नब्बे पूरे सौ, सौ में निकल के धागा, चोर निकल के भागा। ले भैया गा भी इसी पे आया, <laughs> ठीक है, हिंडनबर्ग की वजह से गिर गया, मैंने तो अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो करके ये चुन लिया। इससे मेरा क्या लेना देना यार, मतलब इससे किसी को क्या लेना देना। जब चार्ट जो रीड कर पा रहा हूं मैं, चार्ट जो मैं यहाँ पे देख पा रहा हूं वो मुझे वीकनेस के ही संकेत दे रहा है, ठीक है, वो मुझे वीकनेस के ही संकेत दे रहा है। तो जब तक nifty, मैंने आपके साथ एक ही चीज शेयर करी है, कहाँ गया ये रहा, बारह अगस्त की डेट है ये, ठीक है, ये रही बारह अगस्त की। nifty टू रिमेन चौबीस तीन सौ बिलो, मैं ट्रेड में रहूंगा सेल साइड पोजिशनल। क्या रहूंगा, पोजिशनल। nifty अगर चौबीस चार सौ तीन सौ इनके ऊपर निकल जाता है, चौबीस चार सौ के ऊपर निकल जाता है, कल चला गया था चौबीस चार सौ पचास, वहां मेरे को बहुत मैसेज आने लगे। मैंने लिखा था कि मैं कम से कम दो दिन देखूंगा इस लेवल के ऊपर nifty को, तब डिसीजन लूंगा कि मुझे आगे करना क्या है, other otherwise I am interested in sell only, ठीक है। और banknifty मुझे मेरे इलाके में मिल गया था पचास हजार आठ सौ के आसपास। भैया इस रेंज में आप जो है उसको सेल कर दीजिए। मैंने खुद सेल उठाया, ठीक है, मेरे साथ मेंबर्स ने भी उठाया, उसका स्क्रीनशॉट मैंने आपको शेयर किया है, ठीक है। वहीं पे मेरे भी एक दो मेंबर का कॉल आया कि ये तो ब्रेकआउट है, आप बाय करवा रहे हो बैंक banknifty की पुट। मैं कहा भाई मेरे हिसाब से बन रही है, लेनी है लो, नहीं लेनी है मत लो। ये रही फोर्टी एट थाउजेंड की पी सितंबर की, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि हम शायद 48,500 तक देखेंगे, ऐसा मुझे लगता है। मैं आपके साथ ये चार्ट वगैरह शेयर कर चुका हूँ, आज भी चर्चा कर लेंगे इस बारे में। जहाँ से लिया है वहाँ से हज़ार पॉइंट गिर चुका है, पचास हज़ार आठ सौ पचास के आसपास का कल का हाई है, आप देख सकते हैं 49,800 के आसपास हमने क्लोजिंग देखी है, ठीक है। नाउ सिंस ये पैटर्न अभी भी खड़ा हुआ है, ठीक है, खिचड़ी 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 खिचड़ी, तो इसमें जब तक खिचड़ी खिचड़ी कोई अच्छी ग्रीन कैंडल के साथ इस प्रकार से कैंडल हमको नहीं दिखेगी तब तक इसमें बाई का सिग्नल नहीं है। ये पैटर्न बियरिश पैटर्न ही है, ठीक है। इसमें ऐसे ऐसे करके नीचे की तरफ ही कहानी इसकी बढ़नी चाहिए। और ये चैनल टूटेगा क्या, ये वाला, वो भैया आगे आने वाले दिन में बताएगा। इससे आगे की मैं आपसे कहानी भी नहीं कर रहा, तेईस हज़ार आठ सौ के आसपास है, ये यहाँ तक आना चाहिए, है ना। इससे ज़्यादा कोई व्यू है नहीं, इससे ज़्यादा कोई चर्चा मुझे आपसे करनी है नहीं nifty को लेके। इतना ही सोच समझ के रखिए। मैं दोबारा से आपको अपडेट कर देता हूँ, समराइज कर देता हूँ। व्यू सेल साइड का ही है। इस हफ्ते की पर्टिकुलरली बात करें जहाँ पे हम ट्रेडिंग कर रहे हैं अभी, कल चौदह तारीख हो जाएगी, चौदह अगस्त। जब तक nifty चौबीस तीन सौ के नीचे है, ऑलरेडी हम सेल में बैठे हुए हैं, सेल में हमारी पोजीशन है, ठीक है। तो ये जब तक लेवल इसके नीचे रहेगा, मतलब जब nifty जब तक इसके नीचे रहेगा, मैं सेल की पोजीशन में ही बैठा रहूँगा। मुझे तेईस नौ सौ, तेईस आठ सौ तक एक बार nifty चाहिए, उसके बाद मैं कहानी आपके आगे के लिए अपडेट करूँगा। तब तक ये चार सौ, साढ़े चार सौ, चार जो भी पॉइंट है मुझे लेने हैं। मिलते हैं तो मिलते हैं तो इसके ऊपर निकल जाता है भाई, मेरा कोई व्यू नहीं है nifty को, मतलब व्यू तो नहीं, व्यू तो सेल का ही रहेगा, मेरा कोई ट्रेड प्लान नहीं है उसके लिए, ठीक है। ये मेरा ट्रेड प्लान है, व्यू सेल का है, ये मेरा ट्रेड प्लान है, ठीक है। चौबीस तीन सौ के नीचे है मैं, तो मेरा कोई ट्रेड प्लान नहीं है। अगर nifty चौबीस तीन सौ के ऊपर है तो मेरा कोई ट्रेड प्लान नहीं है, ठीक है। और अच्छी खासी ग्रीन कैंडल, जैसे ही मैंने कल आपके साथ डिस्कशन किया, इस प्रकार की, इस प्रकार की जब तक नहीं बनती और वो चौबीस, ट्वेंटी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर जाके क्लोज नहीं करती, ऐसे मुझे दो दिन कैंडल चाहिए, तब जाके मैं आपको अपडेट कर पाऊंगा कि तेजी करनी है कि नहीं करनी है, क्या करना है मार्केट में, वो हम तब देखेंगे, तब मैं अपना फ्रेश व्यू बनाऊंगा। तो व्यू के लिए चौबीस चार सौ के ऊपर बढ़िया ग्रीन कैंडल क्लोज होनी जरूरी है, वो तब चेंज होगा। ट्रेड प्लान के लिए चौबीस तीन सौ के ऊपर अगर निकल जाता है, मैं सेल में फिर इंटरेस्टेड नहीं हूँ जब तक ट्वेंटी फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड के नीचे है। आ, मुझे मार्केट ख़राब लगता है। तेईस नौ सौ, तेईस आठ सौ के शायद हम इर्द गिर्द मार्केट को जल्द ही देख लेंगे, है ना। तो ये है nifty. और दोबारा से अब आ जाते हैं banknifty, जिसने ठीक ठाक बढ़िया आज बना के दिया है पैसा। ये तो मेरे को चार्ट इसका वैसे ही ख़राब लगता है यार, ठीक है, मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर, कर चुका हूँ।
बिल्कुल ही कंसोलिडेट करता है, ठीक है, एक गिरावट देता है, फिर हल्का सा राइज करता है, वहाँ पे ट्रैप करता है लोगों को, फिर नीचे की तरफ देता है। अब कल जिनको ब्रेकआउट दिख रहा था आज तो नहीं हुआ होगा, ठीक है। चलिए एसएल कोई रख के ट्रेड कर रहा तो गलती नहीं है कोई, देखिए एसएल हिट होना कोई गलती नहीं है। अगर कल किसी ने तेजी भी करी है तो कोई गलत नहीं है अगर वो एसएल पे निकल गया हो। अगर मान लीजिए कल कोई तेजी भी कर रहा था, ठीक है, तो ये, ये जो उसका क्लोजिंग प्राइस है, मतलब कल की कैंडल का जो ओपनिंग प्राइस है, अगर उसके नीचे अगर आज ट्रेडिंग हो रही थी तो उसको ट्रेड में से निकल जाना चाहिए था, ठीक है। और कल की ओपनिंग क्या थी एक बार देख लेते हैं हम। कल की इधर देखेगी, इधर क्या है ये fifty thousand four zero seven, fifty thousand ये कल का ओपनिंग प्राइस था उस कैंडल का जो आपको ब्रेकआउट दिखा रही थी। अगर प्राइस तोड़ के इसको नीचे ट्रेड करने लग जाता है तो तेजड़ियों को आज मार्केट से एग्जिट कर देना चाहिए, ठीक है। और अच्छा खासा हम रीड करने में सफल हुए क्योंकि ये पैटर्न ही इस प्रकार का बना हुआ है, नीचे फिर ट्रैप करने के लिए ऊपर जाता है, फिर दो तीन कैंडल में हज़ार पॉइंट का फॉल, फिर ऊपर जाता है, ठीक है। ऐसे ही नीचे फिर ये ट्रैप और ये ब्रेकडाउन, और मुझे लगता है कि forty nine thousand five hundred, four hundred बिल्कुल नज़दीक है और अल्टीमेटली इसको इस रेड जोन में आना है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास। जिस प्रकार से BANKNIFTY का प्राइस एक्शन, जिस प्रकार से BANKNIFTY चल रहा है, कुछ हमने प्रॉफिट भी बुक किया है, ठीक है। अगर कल के दिन मार्केट फिर से रेड कैंडल नीचे की तरफ तोड़ता है तो ये लो ब्रेक हो जाएगा। जैसे देखिए ये लो ब्रेक हुआ, ठक, ठीक है, ये लो ब्रेक हुआ, ठक, ये लो ब्रेक होगा तो यही दिखना है। तो ये लो के नीचे आ जाता है तो हम दोबारा एंट्री कर लेंगे, ठीक है, मतलब कि फुल पोजीशन के अंदर एंटर हो जाएंगे। कुछ तो प्रॉफिट बुक करना पड़ेगा ना यार, इतना मिल गया है तो छोड़ना थोड़ी है। ये लो कितना है भाई एक बार देखते हैं, forty nine thousand six fifty nine. तो बस अगर BANKNIFTY कल के दिन forty nine thousand six hundred को ब्रेक करके ट्रेड करने लगे तो और आपको नीचे सात सौ आठ सौ पॉइंट और मिल सकते हैं, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मिले, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है ये होना है मार्केट में, आना है मार्केट में, है ना। Forty nine thousand six hundred टूटे तो दोबारा से जो मेरे मेंबर्स हैं वो भी सुन लीजिए, जो प्रॉफिट आज बुक किया उसको फिर से आप डाल सकते हैं मार्केट में forty nine thousand six hundred। फिर एसएल अपडेट कर लेना, जैसे कल के दिन एसएल था fifty one thousand two hundred, अब forty nine thousand six hundred टूटने के बाद एसएल हो जाएगा fifty thousand above, fifty thousand forty, fifty thousand seventy, ये लेवल एसएल रहेगा, ठीक है। क्लोजिंग बेसिस पे, पोजिशनल बेसिस पे नीचे टारगेट अड़तालीस हज़ार पाँच सौ, अड़तालीस हज़ार के आसपास निकल के आ रहे हैं। उसके बाद हम फ्रेश व्यू अपना उसके बाद बनाएंगे। इससे ज़्यादा कुछ नहीं है मार्केट में दोस्तों।
समराइज अगर मैं करूँ, सार, सारांश आपके साथ शेयर करूँ, कल के दिन आपको जिन चीज़ों का ध्यान रखना है, banknifty इंट्राडे बेसिस अगर कल ये लेवल ब्रेक होता है 24,724, एसएल डालिएगा 24,125, सेल कर दीजिएगा NIFTY को। इंट्राडे बेस, इंट्राडे बेस ये याद रखिएगा, ठीक है। BankNifty फोर्टी फिफ्टी थाउजेंड अगर नहीं क्रॉस करे, बी ऑन सेल साइड, उसकी हालत ज़्यादा ख़राब है और ज़्यादा ख़राब होने भी वाली है। तो इस प्रकार का आप कल इंट्राडे बेसिस पर ट्रेड प्लान कर सकते हैं। पोजिशनल की चर्चा तो मैंने इस पूरी वीडियो में अब तक की है। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उम्मीद है आपको यूज़फुल लग रही होंगी, गाइडेंस आपको प्रॉपर नहीं मिल रही होंगी, ठीक है। नहीं मिल रही, नहीं अच्छी लग रही है तो कृपया करके अपना टाइम मत ख़राब करिए, क्योंकि टाइम से ज़्यादा कीमती कुछ नहीं है, ठीक है। उसको अपनी ग्रोथ में लगाइए, ना कि अननेसेसरी जब समझ में नहीं आ रहा है, देखने में नहीं आ रहा है, गाइडेंस अच्छी नहीं मिल पा रही है, फिर भी वीडियो देखनी है, ठीक है। चलिए, थैंक यू वेरी मच.